नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel fair and care tips में। दोस्तों, अगर आप भी Green Tea पीने के शौकीन हैं तो इसे कब पीना चाहिए और कब नहीं, ये जान लें, वरना आपको इसके फ़ायदे की जगह नुकसान हो सकता है। वैसे तो भारत और चीन की पारंपरिक दवाइयों में सदियों से Green Tea का इस्तेमाल होता आ रहा है, लेकिन ड्रिंक के तौर पर Green Tea बीते कुछ सालों में बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गई है। खासकर इसके वेट लॉस इफ़ेक्ट की वजह से बड़ी संख्या में लोग Green Tea का सेवन करने लगे हैं। इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि Green Tea को यूनॉक्सीडाइज पत्तियों से बनाया जाता है और यह एक ऐसी चाय है जिसे सबसे कम प्रोसेस्ड किया जाता है, इसीलिए इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स और पॉलीफेनॉल की मात्रा भी अधिक होती है। कई रिसर्च में यह बात सामने आई है कि Green Tea लीवर की बीमारियों से लेकर diabetes, heart disease, Alzheimer's disease और कई तरह के कैंसरों को भी दूर रखने में मदद कर सकती है। इसीलिए Green Tea को सेहत के लिए बेहद फ़ायदेमंद माना जाता है। सिर्फ हेल्थ ही नहीं बल्कि आपकी स्किन और बालों को भी बेहतर बनाने में Green Tea मदद कर सकती है। यही कारण है कि Green Tea बहुत से लोगों की फेवरेट बन गई है और वे जब मन करता है तब Green Tea पी लेते हैं। लेकिन अगर आपको Green Tea पीने का सही समय पता न हो, आपको इसे पीने के फ़ायदे की जगह नुकसान हो सकता है। अगर आप चाहते हैं कि Green Tea के सभी फ़ायदे आपको मिले तो उसे पीने का सही समय और सही तरीका जान लें। लेकिन इससे पहले जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया कि Green Tea में ढेर सारे एंटीऑक्सीडेंट और पॉलीफेनॉल्स पाए जाते हैं। ऐसे में अगर सुबह सुबह खाली पेट Green Tea का सेवन किया जाए तो इससे पेट में गैस्ट्रिक एसिड बनने लगते हैं, जिससे पेट खराब हो सकता है और पेट में दर्द और जी मचलाने की भी दिक्कत हो सकती है। इसमें कोई शक नहीं कि Green Tea पाचन की प्रक्रिया को बेहतर बनाने में मदद करती है, लेकिन अगर आप अपने भोजन के साथ या फिर भोजन के तुरंत बाद Green Tea पीते हैं तो भोजन में मौजूद पोषक तत्वों को शरीर द्वारा अवशोषण करना मुश्किल हो जाता है और आप जो खाएंगे उसका फ़ायदा शरीर को नहीं मिल पाएगा। वैसे तो Green Tea में कई ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो शरीर को आराम पहुंचाने में मदद करते हैं, लेकिन Green Tea में कैफीन होता है, इसीलिए इसे सोने से तुरंत पहले न पिएं, वरना स्लीप हार्मोन मेलाटोनिन का उत्पादन प्रभावित हो सकता है और अच्छी नींद नहीं आएगी।